सबी श्रोताओं को मेरा नमसकार स्वागत करता हूं आप सभी का हमारी हिंदी सीरीज के इस वेबिनार में जैसा कि आप सभी जानते हैं US में कुछी दिनों में इलेक्शन्स होने वाले हैं इसलिए हम आज का वेबिनार आप सभी के लिए लेकर रहा हैं ताकि हम सब डिसकस कर पाएं कि इलेक्शन्स किस प्रकार से असर डालते हैं मार्केट्स पे और किस प्रकार से इन समय में हम ट्रीडिंग अपॉर्चुनिटीज ढून सकते हैं कौन से टॉपिक्स हम आज कवर करेंगे सबसे पहले हम देखेंगे कि इलेक्शन्स किस प्रकार से अफेक्ट करते हैं मार्केट को फिर हम चलके देखेंगे कुछ हिस्टोरिकल नंबर्स यानि कि पहले पास्ट में इलेक्शन्स के दौरान क्या हुआ था यूएस में और फिर एलेक्शन्स के पहले और एलेक्शन्स के बाद के रिटर्न्स और आगे चलके कुछ important points हम देखेंगे फिर हम देखेंगे कि traders के लिए यह सारा information क्यों important है फिर हम कुछ scanners develop करेंगे कुछ strategies develop करेंगे और अंत में इस webinar को 현clet करेंगे elections क्यों impact करते हैं markets को so elections जो है एक uncertain time होता है यानि कि market को पता नहीं है exactly कौन president बनने वाला है आगे की policies क्या होंगी कौन elect होगा क्या ideologies रहेंगी क्या agenda रहेंगी next president के इसी कारण से जो volatility है वो जादा हो जाती है market में मानली जी कि अगर आप कोई business कर रहें या आप job भी कर रहें तो आप चाहेंगे कि government stable रहें आगे जो policies है वो stable रहे, rules laws change ना हो rules change ना हो इसी प्रकार से जब कोई important event होने वाला होता है जो कि काफी सारे rules regulations और policies को frame करने वाला होता है से related होता है तो उस time पर वालिटालिटी जो है market में काफी जादा बढ़ जाती है कुछ historical numbers यहाँ पर display किया हुए है इस table में year 1952 से लेकर के 2016 तक जो भी elections हुए है red में democratic party और blue में आप देख सकते हैं Republican यहाँ पर कुछ important points देखने लाएक हैं जैसे कि six out of eight times आठ में से छे बार प्रेसिडेंट जो है अगर next term के लिए खड़ा है तो फिर वो reelect हो जाता है S&P 500 जो की benchmark index है United States में उसका जो average return है election year में वो रहा है कुछ 10% average return election year में S&P 500 के returns before and after election यह जो table है वो काफी महत्वपून टेबल है इससे हमें काफी ज्यादा important जानकारी मिलने वाली है सो यहाँ पर हम year 1972 से लेकर 2016 तक यान की कुछ last 50 years का analysis कर रहे है October जो की election के पहले का month होता है उसमें हम generally less return देख पा रहे है almost 0% जो November जो की election month होता है उसमें हम देख रहे है कुछ average on an average 1% return 3 month before the election यान की election के 3 month पहले तक यहाँ पर आप देख पा रहे है 0.7% average return रहा है last 50 years में but जैसे ही election complete हो जाता है next 3 months में average return 2.8% हमें देखने के लिए मिल रहा है similarly यहाँ पर हम अगर देखे तो elections के 6th month पहले 1.5% और 6 months बाद 3.2% election के 1 year पहले 10% average return election year next year यानि की election के just बाद November से लेकर के और sorry next year जो भी election माल लीजे आप यहाँ से 2021 right so next year जो भी returns है वो है on an average 14.75% इस average figure से आप अगर ध्यान से देखा होगा तो हम एक अनुबान लगा सकते हैं कि जो भी period पहले होता है election के उसमें हमेशा कम return आपको देखने के लिए मिल रहा है average और जो भी बाद का period होता है after election period उसमें average return जो है हमेशा जादा है ऐसा क्यों है वो हम next slide में discuss करेंगे उसके अलावा यहाँ पे कुछ important figures हैं जैसे कि यहाँ पे negative और positive count लिखा हुआ है यानि कि कितने समय return जो है negative था और कितने समय positive था तो यहाँ पे कुछ बहुत ही interesting figures है जैसे कि 10 out of 12 times 6 month before the election जो है trend positive था और 10 out of 12 times year of election यानि कि election year में जो है returns positive था और next year में 9 out of 12 times so क्या important points हमने note कि है यहाँ पे कि election के पहले जो period होता है जैसे कि हमने पहले भी discuss किया था market को uncertainty नहीं पसंद होती है so election के जो पहले का time होता है उसमें थोड़ा बहुत cool off हो जाता है market इतना ज्यादा perform नहीं करता है but market ज्यादा perform करता है election के बाद क्यूंकि कासी सारी चीज़े clear हो जाती है policies clear हो जाती है कौन elect हुआ है सारी चीज़े market के सामने आ चुकी होती है अगर 3 months before election market negative return दिखा रहा है historically तो chances होते हैं कि जो party है वो change हो जाएगी ruling party जो है वो change हो जाएगी year after election यानि कि election के एक साल बात अगर democratic party elect होती है तो on an average market ने 21% return दिखा है one year में after the election वहीं अगर Republican party elect होती है तो market ने next year on an average 8% return दिखा है तो यह सब जानकारी जो है हम traders के लिए important क्यू है इससे तो हम सबसे पहले यह जान पाए है कि markets जो है trend करते हैं election के बाद तो इसी कारण से हम traders के पास opportunity होता है कि trend following momentum strategies को develop करें और जो movement होती है उसे capture करें यह काफी जरूरी है कि हम एक entry condition exit condition और strict stop loss और target profit वाले strategies बनाए ताकि जो volatility है उसके कारण हमारे अगर losses भी हो जाए कुछ तो contained हो losses बहुत जादा loss हमारा ना हो risk management proper होना चाहिए हमने risk management पे भी dedicated webinar किया हुआ है अगर आप detail में जानना चाहता है risk management किस प्रकार से करना है इस free platform पे तो आप जरूर हमारा dedicated webinar देखे risk management के उपर तो आगे चलके हम देखने वाले कि किस प्रकार से हम इन opportunities को capitalize कर सकते हैं street platform का use करके तो आईए सबसे पहले हम देखेंगे कि किस प्रकार से हम scanner बनाएंगे तेकि उससे पहले बहुत ही important information मैं आपको बता जेना चाहूंगा यहाँ पे जो है S&P 500 और Nifty 50 को मैं compare कर रहा हूं जैसा कि आप देख रहें दोडों ही जो index है US का और इंडिया का काफी similar pattern दिखाते हैं US की जो economy है वो एक largest economy है और आज दुनिया में सारी economies interrelated है यानि की connected है इस कारण से अगर कोई बड़े economy में कुछ होता है तो उसका प्रभाव सारी economies में बेखने के लिए मिलता है इसलिए जो nifty का trend है वो काफी हद तक सेम रहता है S&P 500 से returns हाला की exactly same नहीं रहेंगे percentage terms में but जो trend है वो बड़े I mean बड़े time frame पे बहुत ही similar रहता है सो यह इस slide में मैंने same strategy एक बहुत ही simple EMA strategy को compare किया है 2012 elections के बाद और 2016 election के बाद इस प्रकार से आप बहुत सारे अलग-अलग stocks अलग-अलग index पे अपनी strategies run करके compare कर सकते हैं कि historically elections के time आपकी जो strategy है वो किस type से perform किया था और कौन सी एर में कौन elect हुआ था क्या average return रहा था वो सारी information तो मैं आपको पहले slides में दिखा चुका हूं सो आईए एक scanner बनाते हैं अब practical application पर आ जाते हैं एक जो फर्स scanner हम बनाने वाले हैं वो bullish scanner है इसमें हमने vortex indicator का use क्या है अरून indicator का use क्या है and ADX indicator का use क्या है जिस प्रकार में बनाता रहूंगा scanner को मैं आपको explain भी करता रहूंगा कि ये किस प्रकार से काम कर रहा है सो street platform पर हम आ जाएंगे website आपको पता है street.zeroda.com ये website आपको open करनी है and scanner में जाएंगे create scanner यहां पर हम choose कर लेंगे okay मैं थोड़ा इसको zoom in कर लेता हूं ताकि सभी easily देख पाएं screen को alright so यहां पर nifty 500 select कर लेते हैं and time frame हम रखेंगे 5 minutes chart type candle stick vortex first हमें use करना है vortex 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 इंडिकेटर जो है वो हमें momentum बताता है so momentum positive होना चाहिए vortex जो plus vortex है higher than होना चाहिए negative vortex से plus vortex higher than minus vortex and अरून इंडिकेटर का भी use करेंगे हम अरून अब होना चाहिए higher than अरून डाउन so इन दोरों इंडिकेटर का यूज करके हमने पता लगा लिया कि जो momentum है वो positive होना चाहिए and अब हम चेक करेंगे कि trend भी positive होना चाहिए या फिर अभी फिलहाल में जो bullish trend है वो स्टार्ट होना चाहिए momentum तो positive है momentum positive direction में है साथ-साथ में हम अब यह चेक करेंगे कि trend भी positive develop हो रहा है इसमें हम DEMA का use करेंगे double exponential moving average crosses above DEMA period में 21 हम use करेंगे सो यहां पर हमने trend define कर दी एक और इंडिकेटर का हम use करें ADX ADX जो है higher than number 24 यानि की एक decent trend एक अच्छा हासा trend होना चाहिए stock में यह हमें बताएगा ADX indicator हमारे conditions अब apply हो चुके है चार्ट टाइप हमारा candle stick है इसे नाम दे रहेते हम यहां पर और हम क्लिक करेंगे scan and save पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पर हमें result देखने के लिए मिल चुका है आईए एक stock को चुनते हैं और उसे चार्ट पर जाके चेक करते हैं blue dot all right so kite platform पर हम आज जाएंगे अगे 5-minute chart चेक करना है हमें stock का आप जैसा कि देख पा रहे हैं bullish momentum है और just अभी एक pullback के बाद एक positive trend भी develop हो रहा है इस stock में right so इस प्रकार से आप easily scanners create कर सकते हैं और आप चाहें तो scanner को दूसरे time frame पर भी use कर सकते हैं जरूरी दिनी है कि आप इसे 500 sorry 5-minute time frame पर यूज़ करें और एक बहुत ही interesting feature यहां पर है take life अगर आप चाहते हैं कि scanner automatically run होता रहे और आपको alerts आते रहे तो आप take life पर click करके इसे live कर सकते हैं तो streak system जो है इसके बाद automatically scanner को run करता रहेगा और आपको alerts बेचता रहेगा आप चाहें तो buy and sell orders यहां से direct place कर सकते हैं या फिर technicals का इस्तिमाल करके चेक कर सकते हैं कि अलग अलग time frame पे किस प्रकार का trend है अलग अलग indicators क्या कह रहे हैं इस talk के बारे में एक और हम bearish scanner develop करेंगे यानि कि sell opportunities identify करने के लिए यह तो हो गया buying opportunities के लिए दूसरा जो हमारा scanner है bearish scanner बहुत ही simple scanner है super trend बहुत ही popular indicator उसमें हम एक change करने वाले छोटा सा default parameter नहीं use करेंगे उसके बजाए हम use करेंगे 14.4 parameter आए चार्ट पे I mean strict platform पे चलते हैं और इस scanner को भी develop कर लेते हैं scanner my scans create new all right so यहां पे फिर से हम nifty 500 चूस कर लेते हैं time frame 5 minutes candlestick all right super trend 14.4 super trend जो है higher than होना चाहिए close जब super trend price के उपर होता है तब वो negative trend हमें बताता है बताता है हमें की trend जो है फिलाल negative है इसलिए हमने यहां पे use क्या है super trend higher than close next condition जो हमारी होगी वो है RSI condition RSI में भी हम default RSI नहीं use कर रहे हैं हम use कर रहे हैं RSI 4 periods का जिसमें जो movement है वो काफी quick रहेगी अगर आप come period का use कर रहे हैं तो उसमें थोड़ी noise भी जादा होती है RSI में बट वो quickly direction change करता है so RSI 4 crosses below यानि की नीचे cross करना चाहिए RSI moving average को so moving average RSI यहां पे again 4 and period हम moving average का रखेंगे 6 so इसका meaning simple है मैं आपको एक बार chart पे दिखा देता हूं RSI plot करेंगे हम सबसे पहले RSI 4 and moving average plot करना है आपको यहां पे जाके आप type करेंगे moving average field में आप select कर लेंगे RSI and simple period हमने 6 select किया था so यहां पे हम डालेंगे 6 so जैसे कि आप देख पा रहे हैं जब यह RSI अपने moving average को cross करता है तब negative trend या फिर negative price moment हमें देखने के लिए मिलता है उसी का हमने यहां पे अपने scanner में यूज किया है so इसे हम नाम देते हैं and scan कर लेते हैं so यह results है हमारे सामने इसका भी chart हम चेक करेंगे बजाज auto let's see बजाज auto बजाज auto chart five minute so जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें काफी जादा bearishness हमें देख रही है इस टाइम पे bearish trend है bearish momentum है and यहां पे अगर हम चेक करें तो immediate support level था यहां पे वह भी break हो चुका है so इस प्रकार से आप easily bearish trending या फिर sell opportunities भी identify कर सकते हैं trading के लिए अब जब अब जो चीज हम करने वाले हैं वह काफी जादा interesting है अब हमने जो scanners and scanners बनाए थे दो scanners हम उनही को convert करके अब strategies develop करेंगे so हमारी first strategy जो है जो हमने कुछ automobile stocks पे back test की होई है same vortex and arun scanner जो हमने develop किया था उसी का use करके हम strategy बनाएंगे again हम streak platform पे जाएंगे and scanner my scans में हमारा already वह scanner बना हुआ है right so यह जो है आप trick यूज करके अपने scanner को directly strategy में convert कर सकते हैं यहां में बटन है convert into strategy मैंने क्लिक किया अब जो मेरा scanner है वो strategy में convert हो चुका है इसमें मैं कुछ automobile stocks पे हम backtest करने वाल हैं तो मैं उन्हें add कर देता हूं basket का use करके जैसा कि आपने देखा मैंने basket का use किया है basket का use करके आप basket में basically अपने favorite stocks को save कर सकते हैं यहां पे baskets में जाके and then आप उनको one click में add कर सकते हैं यहां पे time frame हमारा strategy का five minutes है and buy strategy है because bullish conditions है यहां पे quantity आप कितने quantity trade करना चाहते है each stock so वो मैंने यहां पे डाल दी है for an example hundred stocks and this strategy में हमारा exit condition भी है so जैसे कि मैंने आपको पहले explain किया था Vortex and Arun से हम check कर रहें कि जो momentum है वो positive है then यहां पे हम check कर रहें जो trend है वो भी positive trend start हुआ है अब हम कुछ exit conditions add करने वाले हैं अपने strategy में so यहां पे आप click करेंगे exit condition यह रहेगा कि अगर momentum जो है वो खतम हो जादा है भले trend positive रहे अगर momentum खतम हो रहा है तो हम exit कर देंगे so यहां पे हम डालेंगे vortex indicator plus अगर cross below करता है if crosses below vortex minus और या फिर अरून जो indicator हमने use क्या था अरून अब अगर down हो जाता है crosses below अरून डाउन तभी भी हम इसे exit कर देंगे 1% stop loss 2% target आप अपने risk and reward के हिसाब से क्या आप रख रहे हैं क्या आपका risk appetite है उसके हिसाब से आप stop loss and target decide कर सकते हैं और उसके बाद back test करना भी काफी जरूरी है जब तक आप back test नहीं करेंगे आपको नहीं पता चलेगा आपका stop loss या target जो है वह actually मैं work कर रहा है या नहीं और राइट सो हम रेडी है इसे back test करने के लिए ओके आफ्टर गेविंग दिनीम हम इसे back test कर लेंगे आई क्लिक करते हैं save and back test button पर हमारी strategy रन हो रही है जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पर हमें इसे return भी देखने के लिए मिल गया है और अगर आप detail में चेक करना चाहते हैं detail में analysis करना चाहते हैं आप इसे open कर सकते हैं इस button का इस्तिमाल करके आप brokerage apply कर सकते हैं यहां पर आपको in detail सारे trades जो भी हो है back test के time वह आपको देखने के लिए मिल जाएंगे यहां पर मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि यहां पर जो आपको returns दिख रहे हैं 13%, 6%, 10% वह returns जो हैं वह without any leverage हैं यानि कि margin जो आप margin यूज करते हैं trading के time उसे consider नहीं किया गया है total आप जो अगर आप उस stock को buy कर रहे हैं तो आप total price जो pay करेंगे उसे लेकर के यह returns calculate हो रहे हैं तो अगर आप MIS leverage लेके trading कर रहे हैं तो आपका return है obviously इससे जादा होगा काफी जादा या फिर अगर आप futures में कर रहे हैं तो भी आपका return जो है multiply हो जाएगा यह important चीज थी बताने के लिए जो कि मैंने आपके साथ share कर दी है next strategy again sell strategy जो हम discuss करने वाले है bearish strategy जो हमने scanner बनाया था super trend and RSI moving average का use करके same हम use करने वाले है same technique again we will convert that into a strategy यहां पर right side में मैंने एक और screenshot दिखाया हुआ है आपने अगर notice किया होगा तो हमने recently v4 launch किया है हमारे app का जिसमें काफी सारी new features है and यह snapshot है हमारे v4 में किस प्रकार से यह back testing result दिखता है तो आप जरूर check out कीजिएगा scanner हमने already scanner develop किया हुआ है my scans में हम जाएंगे super trend okay scan now इसे भी हम convert कर लेंगे strategy में simply one click से हमारा यह बन चुका है and इस बार हम scan I mean इस बार हम back test करने वाले हैं कुछ banking stocks पे so banks यह हमने कुछ popular banks को add कर दिया है and यहाँ पर again quantity कुछ आप ले लेंगे अपने trading के हिसाब से and then यहाँ पर time frame select करेंगे five minutes हम five minutes पर back test करने वाले है and position sell रहे ही because obviously bearish condition हमने यहाँ पर बनाई हुए है conditions मैंने आपको already पहले explain कर दिया था क्यों हम super trend q rsi q rsi moving average यहाँ पर use कर रहे है all right इसमें भी हम stop-loss target डालेंगे अपने risk and reward के हिसाब से and back testing के हिसाब से कौन सा आपको suitable लग रहा है वो आप choose करेंगे and then name देंगे all right so we are ready to backtest now we simply have to click on the save and backtest button so backtest run होने वाला है run हो चुका है in fact and यहाँ पर आपको returns देखने के लिए मिल गए है जो कि कुछ popular banks पर हमने backtest किया है again यहाँ पर win to loss ratio यहाँ पर काफे सारे numbers total winning signals losses sorry total wins total losses winning streak losing streak max drawdown max drawdown measure of risk है आपको दिखाता है कितना risk involved है इस strategy में इस stock पे so let us say आप काफी खुश है backtest results से और आप इसे use करके trade करना चाहते हैं तो simply आप यहाँ से choose कर लेंगे वो stocks जिन पर आप trading करना चाहते हैं and then is button को deploy button को यहाँ पर quantities fill करके options fill करके आप चाहे तो पहले paper trade करके देख सकते हैं कि live market में आपकी strategy किस प्रकार से perform करेगी अगर आप संतुष्ट है backtest से paper trading से तब जा कि आप अपने strategy को live deploy कर सकते हैं ताकि जो up trading हो वो real capital से हो so यह एक बहुत ही बड़ा advantage है यहाँ पर आप दो बार sure हो रहे हैं कि आपकी strategy work करेगी before risking your capital so हम conclusion तक आ चुके हैं इस webinar के जैसा कि हमने देखा आज के webinar में elections जो है वो काफी affect करते हैं markets को आप वो tables जरूर जाके एक बार वापस check कर जिएगा rewind करके बहुत ही important table है बहुत ही ज्यादा important information है and elections जो है उसमें कुछ थोड़ी सी predictability होती है returns before and after थोड़ा साम predict कर सकते हैं जैसा कि हमने उस table में देखा था uncertainty के वज़े से volatility काफी high रहने वाली है election के time especially between election and results so आपको बहुत ही ध्यान से trading करनी है risk management का proper ध्यान रखना है scanners develop कर सकते हम trading opportunities को identify करने के लिए and trend following momentum strategies को use करके हम इन opportunities को अच्छे से capture कर सकते हैं so thank you everyone किसी भी प्रकार के सुझाओ है doubts है इस webinar से related feedback है तो हमें जरूर शेर किजिए इस email id support at the ratesfreak.tech पर आप हमें follow कर सकते हैं यह हमारा YouTube चैनल है twitter and telegram पर बहुत ही important चीज़ यहां पर मैं यह बताना चाहूंगा कि अगर आप आप न्यूली सब्सक्राइब कर रहे हैं या फिर न्यूली आ रहे हैं हमारे प्लाटफॉर्म पर तो आपको free demo का option मिलता है आप यहां पर इस बटिन को क्लिक करके एक अपने लिए free demo भी book कर सकते हैं so thank you everyone इस webinar को हम यहीं समाप्ट करते हैं बिलूंगा मैं आप सबसे अगले webinar में आपका दिन शुब हो बबाई टेक केर